चलिए दोस्तों लेके आए हो और एक नई Tech news. और सबसे पहले जो न्यूज़ दोस्तों वो आ रही एलजी की तरफ से। एलजी स्मार्टफोन बिजनेस पे तो निकल चुका है, लेकिन उनका टीवी का बिजनेस बहुत ज़्यादा जोरों शोरों से चल रहा है। और आज उन्होंने कुछ ऐसा पेटेंट फाइल किया है जिसके अंदर आपको ड्यूअल रोलेबल टीवी जो है वो दिख सकता है। और इसके इमेजेस की तरफ आप देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि अगर आप रोल करके रखते हैं तो एक साउंड बार की तरह लगेगा, और जब आप रोल ओपन करते हैं तो ये पूरी तरह से एक टीवी बन जाएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट लग रहा है। बस देखना होगा ये जो टीवी है एलजी की तरफ से कब तक आता है और किस प्राइस पे इंडिया के अंदर आता है, ये देखना होगा। और अगली न्यूज आ रही है रियलमी की तरफ से। वैसे रियलमी की तरफ से दो से तीन खबरें आ रही है। सबसे पहले न्यूज आ रही है रियलमी के डीजो इस ब्रांड को लेकर। ऐसे कहा जा रहा है कि इस ब्रांड का पहला प्रोडक्ट जो है वो फर्स्ट ऑफ जुलाई को आने वाला है और ये ऑफिशियली रियलमी ने डिक्लेयर कर दिया है। तो देखना होगा ये प्रोडक्ट जो है कौन सा होता है, smart watch, T W S earbuds या फिर स्मार्टफोन्स होते हैं। और उसी के साथ रियलमी की तरफ से रियलमी 9 सीरीज और x9 series के फोन जो है वो इंडिया में कंफर्म लॉन्च हो गए, क्योंकि ये जो सीरीज के फोन से ये रियलमी इंडिया की वेबसाइट है उसके ऊपर लिस्ट हो चुके हैं। अगर इंडियन रियलमी के वेबसाइट पे लिस्ट हो चुके हैं तो इसका मतलब इंडिया में अगले महीने या फिर उसके अगले महीने ये जो सीरीज के फोन से ये कंफर्म लॉन्च होने वाले हैं। और इसी के साथ रियलमी का एक realme g1 इस नाम से एक स्मार्टफोन जो है वो रियलमी की साइट पे लिस्ट हो चुका है। मतलब शायद realme g1 इस नाम से भी एक फोन जो है वो आ सकता है, ऐसे रूमर्स आ रहे हैं। अब देखना होगा इनमें से कितने सारे फोन जो है वो हमें अगले महीने रियलमी की तरफ से देखने को मिलते हैं। और अगली न्यूज आ रही है लावा की तरफ से। लावा की तरफ से लावा ने आज उनके टी डब्ल्यू एस है वो लॉन्च कर दिए, जिनका नाम है lava Probuds, और इनकी प्राइसिंग है बाईस सौ रुपए के अराउंड ये मिलते हैं। और इनके अंदर आपको 11 मीटर्स के ड्राइवर जो है वो देखने को मिलते हैं। वैसे स्पेसिफिकेशन तो बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं, और आपका बजट अगर बाईस सौ तेईस सौ रुपए के अराउंड है और आप कोई इंडियन टी डब्ल्यू एस का ऑप्शन ढूंढ रहे हैं तो आप इन टी डब्ल्यू एस की तरफ देख सकते हैं। और अगली न्यूज आ रही TikTalk की तरफ से। बहुत दिनों से TikTalk जो है वो बैन हो चुका है, तब से कुछ भी खबरें नहीं आ रही थी, लेकिन आज एक ऐसी खबर निकल के आ रही है, TikTalk ने एक ट्रेडमार्क फाइल किया है टिक टैक इस नाम से, और ये जो है एक ऑडियो प्लेटफॉर्म रहने वाला है, जैसे कि क्लब हाउस है वैसे ही। ये इंडिया में आएगा नहीं आएगा इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, बस इतनी इंफॉर्मेशन है कि TikTalk की तरफ से हमें बहुत ही जल्द टिक टैक इस नाम से एक ऑडियो प्लेटफॉर्म जो है वो देखने को मिल सकता है। और अगली न्यूज आ रही है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी M32 ये जो फोन है ये लॉन्च हो चुका है इंडिया के अंदर, जिसके अंदर सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी बैकअप, एक AMOLED display with 90 hertz refresh rate, साथ ही साथ 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप जो है वो देखने को मिलता है। और इस फोन की प्राइस बहुत ज्यादा एग्रेसिव है, पंद्रह हजार में लॉन्च हुआ है, लेकिन आईसीआईसीआई बैंक का कार्ड यूज करते हैं तो साढ़े बारह से तेरह हजार के अराउंड ये फोन आपको मिल जाता है। तो अगर आपको कोई ऐसा फोन चाहिए जिसमें डिस्प्ले अच्छा हो और बैटरी बैकअप अच्छी हो तो आप इस फोन की तरफ जरूर देख सकते हैं।
और अगली न्यूज आ रही है वीवो की तरफ से। वीवो की तरफ से vivo v21e 5G ये जो फोन है ऑफिशियली अनाउंस कर दिया वीवो ने 24 जून को ये जो फोन है लॉन्च होने वाला है। इस फोन के बारे में और भी जानना हो तो कार्ड में लिंक लगा कर दे रहा हूं, उस वीडियो को आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की Tech news को ये खत्म करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।